सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नश्कार दोस्तों मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी के स्वागत हमारे यूटुब चैनल निमजनेट परोबे आज हम बात कने वाले हैं इन फोर्मल फैलिसिज के बारे में इसके काफी तरह की टाइब से दोस्तों और इसमेंसे बहुत कोशन पहले एक्जाम में आ चुके हैं यह थमारा नया टोपिक है इसको अच्छे से समझना हम सभी ज़ये बहुत जरुरी है क्योंकि इसमें से आगे भी question आने की बहुत संभावना है तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना उध्यान से देखना दोस्तों अगर आपको net और ज्यार्फ चाहिए तो अबारा paid course से जरूर जोइन किजिए इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2022 के new updated notes देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के question पेपर हिंद इंगलिस में देंगे नमर तीन के दोस्तों हम आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी shift के unit wise question आपको देखने को मिलेंगे नमर चार के दोस्तों आपको unit wise के अलावा आपको sub topic wise question भी देंगे आज तक जैसे जो भी type of research से question आजके वो अलग है, hyphothesis के अलग है type of company question से जो भी question आजके वो अलग है यानि कि sub topic wise question भी आपको मिलने वाले है नमर पांच के दोस्तों हम आपको old 10 unit की add free videos देने वाले है इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है क्या होती है और हमने इससे पहले video बना रखे कि falsies क्या होती है formal falsies क्या होते है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिए तो वो वीडियो जरूर देख लिए ना क्योंकि उसके बाद ही आप इस परको अच्छे से समझ पाएंगे तो चली अब हम बात करते हैं कि informal falsies क्या होती है देखिए इसको हिंदे में अनौप चारिक मिथ्या तरक कहते है इन्फर्मल फैल्सीज को identify करना हमारे लिए काफी मुश्किल है क्योंकि इसके अंदर बहुत से टाइप होते हैं और insufficient तरक दिये जाते हैं और irrelevant तरक दिये जाते हैं इसके अंदर काफी तरक की प्रोडम आती इसको identify करने में और क्या क्या दिक्कत आती है वो सभी हम इसके अंदर बात करेंगे देखिए इसमें बहुत से आगमनातमक तरक हो सकते हैं जिससे इन तरकों के निसकर भी अनंत मिलते हैं यानि कि ऐसे तरक होते हैं जो हमें सही भी लगते हैं और लेकिन वो सही नहीं होते हैं उसके काफी तरह के informal fallacies they can be broken down into sub category देखी इसके बारे में हम बात करते हैं कि क्या क्या category हो सकती है नमबर 1 फैलसी और क्या होता है अनुमान की भराती अब देखी इसके क्या क्या type हो सकते है ये तो है हमारी category की बात करें अब इस category के अंदर कितने type हो सकते हैं उनकी बात करते हैं नंबर एक पे है हस्ते जनरलाइजेशन इसके इंदर क्या होता है कि ड्राविंग एक कंकुलोजन फ्रोम ए इंसुफिशेंट सेंपल इस इस बेश्ट अपॉन अपनॉर्मल सिच्वेशन इसके इंदर क्या होता है कि इंसुफिशेंट हमारे पास सेंपल होता है उसे हम कंकुलोजन ड्राव करने की कोशिश करते हैं देखिए इसमें एक इसके पास कोई सुफिशेंट रीजन नहीं है यह विदाउट किसी रीजन के ऐसे ही अपनी बात कह रहा है तो यहां पर क्या होगा हस्ते जर्नलाइजेशन हमारे पास हो जाएगा और आगे हम बात करते हैं आगे हमारा किस तरह का आगे हमारे पास पॉस्ट होग एरगो प्रप्रेक्टर होग इसके देखिए यह जो नाम है आपको काफी अट उट पतान से लगेंगे लेकिन फिर भी हमें इसको समझना जरूरी है दिस मेनिंग आफ्टर दिस देरफॉर विकॉज अफ दिस यानि कि यह जो घटित हुआ है यह इस वज़े से हुआ है हम इसका reason देते हैं इसके इंदर क्या होता है कि इसके बाद इसलिए इस वज़े से यह हुआ है इसके इंदर क्या होता है कि कार्ण और परभाव की व्याख्या की जाती है इसके इंदर A हुआ है तो B हुआ इसलिए A ने B को जनम दिया इस तरह की हम बात करते हैं इसके इंदर देखिए इसका भी एक example लेके चलते हैं जिसे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा यह कहा है कि इसमें देखें यह आप देख सकते हैं कि यह I must have God fever because of the homework I had last night यानि कि मुझे fever हुआ है क्यों हुआ है मुझे fever बर्गर खा लिया था एक और इसके अंदर आप देख सकते हैं एक और example मैंने एक गाये देखी और मेरी कार की दुरगटना हो भी इसलिए गाये देखना अप्सकुन है तो इन्होंने एक और यहाँ पर एक जामपल दिया है और इससे भी आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं यहाँ पर रीजन दिया जाता है कि किस कारण से क्या हुआ और वो रीजन जो है वो सही रीजन नहीं हो सकता आगे हमारे पास इसके अंदर क्या होता है एप्रियाप्त प्रमान के साथ नकारातमक प्रिणामों की भवी से वानी करना यानि कि हमारे पास एप्रियाप्त प्रिणाम होते ही सही क्या है कि सही आर्गुमेंट नहीं होते है उसके ऊपर हम नकारातमक प्रिणाम निकालने की कोशिस करते हैं और इसको देखी एक आया था हमारे एक्जाम के प्रैक्टिस करते हैं और मेहंगी दवाईया लिखते हैं ठीक है इसलिए इस अस्पिताल में घटिया गुणवता सुतर का उपचार किया जाता है यहां पर इन्होंने negative परिनाम निकाला है और इनके जो भी argument है वो सही तरीके से सही नहीं है अब देखिए इन्होंने कहा है कि इस अस्पिताल में कुछ नर्से सफेद वस्तर नहीं पहनती तो इसका मतलब यह नहीं है कि यह जो अस्पिताल घटिया सतर का इसमें उपचार होत देर उनी से हम नकारात्मक परिनाम निकालने की कोशिश करते हैं और आगे हम बात करते हैं वीक एनालोजी अब इसके इंदर क्या होता है उन मामलों से निसकर्ष निकालना जो एप्रयापत रूप से समानतर है अब देखिए दो चीजे हमें समानतर दिखाई दे लिए ठीक उन से हम कुछ ए प्रयापत परिनाम निकालने की कोशिश करते हैं देखिए इसका भी एक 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 गजांपल दिखाते हैं आपको इससे अच्छे से समझ में आजएगा एकस इस लाइक वाई जो एकस आदम है वह य के जैसा है उसके जैसा है ठीक है वाई has the property of P यहन कि य के P की property है P के गुन है अब देखिए इसको अच्छे से समझी X जो है वो Y के जैसा दिखता है उसके जैसा है और Y है Y के अंदर किस के गुन है P के गुन है therefore X has the property of P अब इसने result निकाल दिया कि X के अंदर भी P की property है अब देखिए यहाँ पर similar है समानतर दिखरी है यह दोनों चीजे और यहाँ से हमने P का relationship इसके साथ निकाल दिया तो हम यह नहीं कह सकते कि जो P की property X के अंदर होगी ही होगी यह हम अच्छे तरीके से नहीं कह सकते और आगे हम बात करते हैं complex question इसके अंदर क्या होता कि आप क्या सविकार कर रहे हैं कि आप गल्थ हैं इसके अंदर हम negative तरीके से उसको convince करने की कोशिस करते हैं और अगर वो हाँ भरेगा तो भी वो गल्थ होगा ना कहेगा तो भी वो गल्थ होगा कि हम कहते हैं कि क्या आप मानते हैं आपने जूट नहीं बोला इस तरीके से आपने जूट नहीं बोला क्या आप मानते हैं इस तरह से हम कहते हैं तो वहाँ पर क्या होता कि अगर वो हाँ का हाँ में जवाब दे और नामे भी दे तो दोनों तरह वो गल्थ होगा तो वहाँ पर क्या होगा complex question पूछ लिया जाता है आदमें समझ नहीं पता कि इसका answer मैं क्या दो आगे हम बात करते हैं कम hog ergo proprietor hog ये चीज हमने पहले भी की थी और अब दोबारा से फिर देख लिएते हैं कि इसका अर्थ है इसके साथ इसलिए इस वज़े से हुआ हम ऊपर करके आए हैं अब देखी जो हमने ये किया था ये बुखार वाला इसका फिवर हो गया था ये ऐसा ही है same to same वही है ये दोबारा repeat हो गया है आगे हम बात करते हैं sweeping generalization इसके इंदर क्या होता है this included two broad of an application of a premise इसके इंदर क्या होता है कि कोई चीज हमें अच्छी लगती है तो उस बेस पर हम उसको बहुत ज्यादा add कर देते हैं बहुत ज्यादा उसको मानने लग जाते हैं देखिए इसको हम एक example के तुरू समझने की कोशिस करते हैं जिससे आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगा जैसे दोड़ लगाना सवास्ते के लिए अच्छा है हम सभी को पता है कि दोड़ लगाना सवास्ते के लिए अच्छा है लेकिन अगर हम यह कहते कि 10 मिल दोड़ लगाने चाहिए तो यह तो अच्छा नहीं है ना अगर कोई कहते कि 10 मिल तक हमी दोड़ना चाहिए यह तो फिर हमारे लिहानिकार साबित हो सकता है तो यहां पर बहुत बढ़ा चढ़ा के अच्छा माना गया है किसी चीज को तो यहां पर क्या होगा हमारे पास हो जाएगा तो यह थी थी हमारी एक कटेगरी थी देख लिजी आप एक कटेगरी के यह परकार है और हम कौन से कर ले थे फैल्ची ओप्रिक्सप्सम और आगे हम बात करते हैं हमारे पास है फैल्ची ओफ रिलेवंस अब देखिए इसके भी कई टाइप है उनके बारे में हम इसके इंदर क्या होता है इसमें तरक के वजाए भावनाओं से अपिल करते हुए ऐ प्रासंगिक जानकारी दरा लोगों को बनाने का प्रयास किया जाता है इसके इंदर क्या करते हैं कि सही आर्गूमेंट नहीं देते हैं हम इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिस करते हैं इमो कल काम कर ले ना ना बैए नहीं तो मैं बहुत मारूँगा तुम्हें मुर्गा बनाऊंगा ऐसे कहते न हम करास के अंदर हमने सुन आ है किसी से बात बनवाने की कोशिस कि जाती हैं थे या तो सच बोल दे निमय तिर distorted को बहुत बुरा भीज़, मानजा यार, मानजा मेरे लिए कर दे यार, उस में हम दया सई किसी को मनाने की कोछिस करते हैं, आगे हैं हमारे पास argumentum and popular, अब इसके अंदर क्या होता है, appeal to the people, appeal to popularity, इसके अंदर में किसी लोग प्रिये आदमी के बारे में बता के उससे appeal करते हैं, देख, तो न यह काम कर तो फिर वैसा बनेगा तेरे को भी इनाम मिलेगा उस लड़के को देगा वो लड़का जब पास आया था ना तो उसके घर वालों ने उसको वो चीज दिलाई थी और अगर तो ये करेगा ना तो तो भी साहरू खान की तरह इस तरीके से बहुत पॉपॉलर्टी होगी तरी यानि कि किसे पॉपॉलर आदमी का उधान देके उसको वो लालच दिखा के अब उसको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं इन इच अफ दीज केसिज वी आर यूजिंग इमोशन वीच आरी रिलेवेंट टू दा थीस बिंग कंसाइडर इंद आर्गुमेंट यानि कि इसके इंदर जो भी चीजे हम ब्लैक मिलिंग करने की कोशिश करते हैं तो ये सही तरीका नहीं है हमारा किसी से अपनी बात मनव आने का क्योंकि हो सकता है अगले को वो चीज अची ना लगे लेकिन हम उसको ड्राएं या धंकाएं या फिर उससे दया की अपील करें तो वह ना वो कहीं ना कहीं गल्त होगी अधर फैलसीज आफ रिलेवेंस अकर वैन वी इंटर्डूज एविडेंस डैट सिफ्ट फॉक predator ada hominum इसके अंदर क्या होता है कि आर्गूमेंट अगेश्च अगेश्जिह अगेंच फ़रसन इसके लकिसी वैक्ति केखिलाफ हम बात करते हैं सिफ्टिंग्वोंडी जाते हैं वह पर बाहरी होती है तो वहाँ पई क्या हुता कि जिवह क्यू मोजरी में वगें इसके हम व ता कि इसने माई लोड इसने ये किया था इसने वो किया था इसने उस दिन जूट वोला था और इसने ये कतल किया था यानि कि उसके चरितर पर हम ध्यान देते हैं और उसको जो उसको अभीव्त बनाने की कोशिस करते हैं उस टाइम हो सकता है कि हम उसको जो मुद्दा है करना कि कुछ चीज पसंद है उसको उसके अलावा कुछ और चीज का लालत से इसके ध्यान से अध्यान भटका दे तो वहां पर क्या होगा और है होगा अब थे की यहां पर मापका एक टॉट To जाएंगे अब देखी एक छोटी सी बच्ची कहरें कि मुझे वो खिलोना चाहिए लेकिन इसके मम्मी कहती है कि यानि कि घर चलो यम ट्रीट फोर यू यानि कि वहाँ पर आ तेरे लिए बहुत अच्छी चीजी है जल्दी से घर चलो मैंने तेरे लिए खाना बनाया है जल्दी से चलो घर पर मामा आये हुए है यानि कि यह इसका ध्यान भटकाने की कोशिस कर विया लेकिन यह लड़की क् यहान भटकाने की कुशिस की गई यहाँ पर आगे आगे हम बात करते है इग्नोरेंस इलैंजी इसके अंदर क्या होता है राइंग रॉंग कण्कूलूजिन फ्रॉम दा आ एविडेनस यानि कि साक्से से गल्त निश्कर्शा निकाल लेने अब देखिए यहान पर अब देखिए यहां पे मैं आपको एक example देने की कोश्यस करता हूं जिससे आपको समझभाएंगे यह पांडा है यह पांडा क्या कह रहा है इप silent movie are black and white यान कि अगर silent movie black and white है and panda are black and white पांडा भी black and white है इसलिए देन पांडा मस्ट भी silent movie यह कह रहा कि जो पांडा है वो भी silent movie है फिर तो ठीक है तो यहां पे क्या है कि यहां पे हम success से गल्त निसकर्श निकालने की कोश्यस कर रहे हैं जो हमारे पास evidence है उनसे wrong conclusion निकालने की कोश्यस कर रहे हैं आगे हमारे पास straw man falsi इसके अंदर क्या होता है इसमें किसी व्यक्ति आदे की बातों को सिध करने के लिए उसको बढ़ा चढ़ा कर कहते हैं देखें जैसे इसका बहुत ही अच्छा example है इस ट्रामेन का हिंदी में मतलब यह होता है कि हमारे खेतों में एक पुतला जो होता है ड्रेवा कहते ह हरियाना में उसको ड्रेवा यानि कि ड्राने के लिए पक्सियों को ड्राने के लिए होता है वो तो इसके अंदर आदमी ऐसा तो नहीं होता है यह देखे कैसे इनके हाथ बना रुक है और यह मूँ देखे कैसे बना रुक है तो टांगे देखे कैसे बना रुक है लेकिन यह हम पर क्या आए कि हम पक्सियों को ड्राने के लिए उसको ये ड्रावना पुतलां यहाँ पर बनाते हैं तो इसके इंदर यही होता है कि कि किसी वैक्ति इन में से कही न कहीं question आई हुए हैं आगे नमबर तीन पे जो category है हमारे पास fallacies of clarity और ambiguity है जोस्तों इसमें सपश्टा की कमी के कारणिया सब्दों की गल्द फेहमी से भी गल्दी हो सकती हैं अब जो सब्द हमारे पास होते हैं वो सपश्ट तरीके से नहीं हो सकते और उससे हम misunderstanding कर बैठते हैं और उसके अंदर क्या-क्या है किस तरह की fallacies है क्या-क्या type है उनके बारे में हम बात करने की कौशियों से करते हैं देखें इसमें सबसे पहले आता है इक वो वो केशन इसके अंदर क्या होता है applying different definition to a single term in an argument इसके अंदर क्या होता कि अलग-अलग definition को लागू कर दिते हैं एक तरक में एक ही सब्द के लिए विभिन भासाओ परिभासाओ को उप्योग करना तो यहां पर क्या हो जाता है इसका एक example लेकर चलते है giving money to charity is the right thing to do यानि की charity में पैसे देना हमारे लिए एक अच्छी बात है so charity have a right to our money तो इसमें यह कहा है कि charity है उनका अपने पैसे पे अधिकार है अब यहां पर जो right है right का अधिकार मतलब निकल रहा है यहां पर इसका meaning लेकिन यहां पर क्या right का मतलब था अच्छी बात ठीक है तो यहां पर एक ही सब्द है लेकिन इसका meaning दोनों जगे पे अलग- यह होगी इक वो वोकेशन फैलसी हमारे पास होगी करते हैं एंपी ही वॉली इसके इंदर क्या होता है ड्राइंग एक कंक्लूजन फ्रॉमें ग्रैमेटिकल एंबिग्यूटी यानि कि व्याकरनिक ऐस अपरश्टा से हम निसकर से निकाल लेके हैं अब देखी अलग हमारे ह इंदी में काफी सब्द होते हैं जिनसे हम अलग मतलब निकाल लेते हैं जैसे एक होता है साम साम एक होता है शाम ठीक है तो अब देखी अगर हम साम लिखेंगे तो अलग मतलब निकलेगा उसका लेकर शाम लिखेंगे तो उसका मतलब अलग निकलेगा लेकिन अगर वहाँ क्रणिक गलती होगी तो सीधी सी बात है उसका गलत मतलब निकलेगा ही निकलेगा आगे हम बात करते हैं कम पोजिशन अब इसके इंदर क्या होता है किसी एक पार्ट से पूरे भाग का निसकर से निकाल लेना तो अब देखी जैसे मान के चलिए कोई हमें दोस्त ये कहें कि य से क्या रिविजन है यहां रिजन सुने ना पहले ही जो पहले वाला दोस्त हो कहते है ठीक अभी ठीक तुम ना जा मेरे मुझे तेरी जोरूरा था नहीं है और कोई जरूरी नहीं है मैं आगके से साथ नहीं जाओंगा लेकिन अगला वाय के लिए भी सही होगी कई बार हम एक ही बात को सही मान के और उस व्यक्ति के बारे में पूरी राय बना लेते हैं ठीक है तो ऐसा नहीं होना चाहिए और इसके इंदर यही है कि किसी एक बात को हम सही मान लेते हैं उसी से हम अलग जो और पार्ट है उनका भी decision निकाल देते हैं आगे है natural falci कोई चीज दिखने में अच्छी हो सकती है प्राकर्टिक रूप से लेकिन सच में सायद हानिकारक हो सकती है तो वहाँ पे क्या होगा natural falci होगा अब देखें some other type of falci's के बारे में हम बात करते हैं falci of travel reason इसके अंदर क्या होता है किसी निसकर्ष के समर्थन में द हम कोई argument दे रहे हैं ठीक है तो वो उसके सही होने में या निसकर्स निकालने में बहुत ही कम साहिक हो रहा है बहुत ही कम महतव है उसका इसकंदर यह होता है और इसमें एक example लेके चलते हैं यह question आया होगा था हमारा तो यह देखते है sound is permanent because it is audible यह कहे रहा कि sound जो है वह permanent है क्योंकि यह हमें सुनाई देती है तो यह जो है न इसका महतों बहुत कम महतों आ रहे है यह न वह इसससे हम अच्छे तरीके से नहीं कह सकते ला कि student when your permanent है और permanent कैसे जैसे किसने कोई बात कह दी ठीक है तो वहात कह देई तो वो उसी जो महतव है वो बहुत कम महतव है महतव हम कह सकते हैं थोड़ा बहुत महतव लेकिन इतना ज्यादा महतव नहीं है तो यहाँ पर क्या होगा हमारे पास इस कांसर फैलशी ओफ ट्राइवल रीजिन हमारे पास हो जाएगा आगे हम बात करते हैं Falsy of irrelevant reason इसके अंदर क्या होता है किसी निसकर्ष के समर्थन में दिया गया एक कारण सत्य या निसकर्ष के लिए एपरासगी किया बेतुका होता है अब देखिए इसके अंदर यह है कि कोई हमें निसकर्ष निकालना है उसके समर्थन में जो कारण दिया गया है आर्गिमेंट दिया गया है वो बे तुका होता है वो उससे मिलता ही नहीं है बिल्कुल अलग होता है तो वहाँ पे क्या होगा फैल्सी ओफ इरिलिवेंट रीजन होगा बिल्कुल अलग होगा बे तुका होगा उसके अंदर आगे हम बात करते हैं फैल सि ओफ कंट्रडिक्टरी रीजन अब देखिए इसके अंदर क्या होता है किसी निसकर्ष के समर्थन में दिया गया एक कार्ण सत्य या निसकर्ष के लिए विरोधा भासी हो सकता है यानि कि कोई बात कहीं वी है और उसके उस बा होगा अब दिखिए इन्होंने एक और एक्जाम्पल यह कोशन आया हुआ था हमारे एक्जाम के अंदर sound is permanent because it is product like a jar तो यह क्या है contradictory का मतलब है कि बिल्कुल अलग है और विरोधावास हो रहा है इसके अंदर तो यहाँ पर क्या होगा हमारा हो जाए फैलशी ओफ because it is a product like jar कोई कहेगा कि sound permanent है क्योंकि यह jar की तरह है jar मतलब क्या होता है जिसके इंदर हम अचार वजरा डालते हैं कुछ चीज़े डालते हैं अगर मानके चलिए मैं आपको कहूं कि sound जो पर्मानेंट है क्योंकि jar की तरह एक product है तो आप विरोध करोगे ना मेरी बात का कि नहीं नहीं सर आप तो बिल्कुल गल्द कहे रहे हैं आप बिल्कुल विरोध करोगे मेरी बात का तो वहां पर क्या होगा contradictory reason हो जाएगा और आगे हम बात करते हैं फैल्सी ओफ wrong as reason इसके इंदर क्या होता है एक करण बार बार दोस्पुरूर होने के बावजुद सही माना जाता है एक करण एक reason देते हैं ठीक है वो बार बार गलत होने के बावजुद भी उसको सही माना जाता है ठीक है तो वहां मैंने आपको सभी type of fallacy informal fallacies करवाने की कोशिस की है मैं उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी आपको नई चीज़े पता चली होगी अच्छे से आप समझ पाए होंगे मैंने आपको हर एक fallacy with example असानी से समझाने की कोशिस की है अगर आपको आज की वी देवसी तो नहीं थैंक्यू बेरी मच्च दोस्तों अगर आपको नेट और ज्यार्स चाहिए तो हमारा पेड़ गोर से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमर एक 2022 के न्यू अपडेटिट इनोर्स देंगे नमर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी शिट के अलग है यानि कि सब आपको मिलने वाले हैं नमबर पांच के दोस्तों हम आपको ओल्ड टैन यूनिट की एड़ फ्री वीडियो देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ गोर्ष में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको मैथ रूटियाई के सभी कोशन का सुल्य प्रवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों आपको यह विताएंगे कि ऐसे कौन से कोशन है जो बार वार एक्जाम के अंदर रिपीट होते हैं तो दोस्तों देर किस बाप की अभी जोईन किजिए हमारा पेड़ कोर्ष क्योंकि निमीजीनेट है तो जयारब है